नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नेशन वोईज उत्तर प्रदेश के दिवरिया जिले के सलेमकूर तैसिल के अंतरकत मुहम्मद हुसेन इंटर कॉलिज के मैदान में स्वर्गी फिरोज अली अंसारी मिमोरियल राज इस्तरी फुटबाल प्रतियोगता का सुबारम किया गए आपको बताते चले कि स्वर्गी फिरोज अली अंसारी मिमोरियल राज इस्तरी फुटबाल प्रतियोगताओं का सुबारम 27 दिसंबर 2021 दिन सोमवार मुहमद हुसैन इंटर कॉलेज नवलपुर के मैदान में सुरू होगा आपको बताते चले कि यह फुटबॉल प्रतियोगिता 26 वर्स बाद फिर से इसका आगास होने जा रहा जबकि इस ग्राउंड पर स्वर्गी आबिद अली अनसारी टूनामेट कराते थे क्योंकि खेल जगत में काफी रूची रखते थे उनका सपना था सलेमपुर तैसीर के छेट के युवग भाग ले और इंडिया लेवल तक अपने छेट का पर्चम लहराए जबकि इस ग्राउ प्रबंद के प्रबंदक एम आयूजक समसाद आलम तथा वाईंसी क्लब त्वारा कराया जा रहा है जिसमें प्रतिभाग आज टीमों वो आमंत्रित किया गया है बलिया पनारस नेपाल आरा सिवान उसी नगर छपरा खैरावाद आदी इस पिसाल को युगता में मुख थानी लोगों से फुटपॉल प्रतियोगता को सफल बनाने की अपील की है साथी सभी सयोगी मुख रूप से मुहमद आरिफ अली अनसारी डाक्टर सैफियूलाह ग्राम प्रतान दिवरिया उर्फ स्यामपुर अब्दुलकादिर डाक्टर राशित प्रुस्टम अली रोश सयोग में जुट गए हैं ग्राउंड की सफाई जोरु सोरु से सुरू हो चुकी हैं दिवरिया से नदीम खान के लिए जी इस वक मैं खड़ा हूं उत्तर प्रतियस के दिवरिया जिले के सलेमपुर तसील के अंतरगत मुहमद हुसेन इंटर्मिडेट कालेट के ग्राउंड में जो की एक अर्से के बाद जो है यहां एक टूनामेंट देखने को मिलेगा जो 26 साल हो गए 26 साल बाद जो है इस टूनामेंट को आगाज करने के लिए यहां पे चारो तरब जो है फिल्ड में काम वगरा चला है तैयारी चल लई है बड़े तैयारी जो है जो है जोरो सोर पूचे दीजे जी सर मैं रेफरी जमाल अक्तर खेरावद मौसे यह ग्राउंड आपने देखा भी जो है चुकि एक अर्से के बाद यहां टूनामेंटी स्टार्ट हो रहा है जी तो ग्राउंड क्या कह रहा है ग्राउंड की स्थिति लगभग सतर परसेंट अच्छी हो चुक सतर परसेंट खेलने के लाइक हो चुका है यह लड़कों की मेहनत है बड़े बुजूर्ग का सपोर्ट है इनके उपर लड़के मेहनत कर रहे हैं इंसाल्ला मच बहुत अच्छा होगा ग्राउंड भी लगभग सतर परसेंट अब तक अच्छा हो चुका है और काम चल रहा ह है आट टीम हैं जो कहा कशी होंगी तीम जिसमें टीम आजमगड मोव बलिया और इदर सीवान च्छपरा बनारस गाजिपूर आरा की टीम आ रही है एक नेपाल की टीम आ रही है कुछी नगर है आट टीम है लगबग 8-6 से आ रही है यह मैंच की यह आल इंडिया है कि इन पना सकते हैं क्योंकि नेपाल भी भाग ले रहा है आसल में हमारा यूपी का संग भंग है राइश्टरट मांच नहीं हो पा रहा है लेगल मैच हो रहा है तो हमें इसका फायदा मिलना है कि हम विदेश की भी टीम उतार ले रहे हैं अब मुमकीन है कि दो एक नाइजीरियन खेलाडी भी नजर आएं लोगों को इसके अब हम जाना चाहेंगे हमारे गराम पर्दान जो है डाक्टर सफिल्ला साभ जो इसके अध्यच है इन से जानेंगे कि और जो है इसकी क्या-क्या इसमें और कमिया है क्या सुधार कर रहा हैं मैश हो गाँ क्या तैयारी एं इसके बारेंंगे यह डाइंगे यह जो अ fake बच्चों posi पाफी मेनत किया सारे लोग लगाऊव लगाऊ गाएं इसमेश मेश के साथ में और इस साल अनुद जो कुछ कमी पूरा किया जा रहा है मगर अगले शाल ना बहुत अच्छा से में बड़े जाए और होसकता है तब तक कि इस्टेडियम भी बन जाए उपने जब कि इस्टेडियम के निओ तो रखी गई है मरूम आभीद अली इनसारी जुटे एनके रहने वक्त चैज़ी नियुकर दी गई करने कि पूरियो को सिस्की जा रही है कि टाइटल रखें एक हमारे को ना कर दू आए devi याद में इस मेज का रख़ा सड्विस गया थिंटेस चाहर है गैए अक मिझे आरे कान जैसा कि इनक गभी काना एजक पर्धान भी एह हमारे ग्रामसभा के परधान भी हैं कर रहा है कि ये करीब ये मैच जो है कांटियू रहेगा और एक अरसे के बाद इसकी आगाज जो है 27 तारीक को इस मैच का आरम जो है शुरू हो जाएगा इसकी आगाज शुरू हो जाएगी निव नेशन वायच के लिए देवरिया से नद